हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ रेस्टोरेंट स्टाइल चना मसाला की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आप इसे भटूरा, चावल, नान किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। भटूरे की रेसिपी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, प्लीज़ आप चेक कर लें। और उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आएगी। और अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि आपको नए वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैंने दो कप चने थे जो मैंने बहुत अच्छे से पहले धो लिया उन्हें और फिर इन्हें पाँच कप पानी में रात को भिगो दिया है। सुबह आप इस बात का ध्यान रखें कि आपने इसमें पानी बदलना भी नहीं है और इसमें और भी नहीं डालना है। तो अब हम इसमें पहले मसाले वाली पोटली डालेंगे। उसके लिए दो छोटी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक मोटी इलायची, एक बड़ा चम्मच सूखा आंवला जो आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा, दस से बारह काली मिर्च साबुत और ये तीन लौंग ली हैं। इसमें एक चम्मच चाय पत्ती डाल रही हूँ मैं और अब हम इसे एक पोटली बाँध लेंगे। आप ध्यान रखें इसे बहुत अच्छे से बांधें ताकि ये खुल ना जाए। इससे चने में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है और ये जो साबुत मसाले भी मुंह में नहीं आते हैं क्योंकि बाद में हम ये पोटली पूरी निकाल के अलग कर देंगे। इस तरह से उबालने से साबुत मसाले का सारा फ्लेवर चने में आ जाता है और वो बहुत टेस्टी हो जाते हैं। और अब हम इसमें नमक डालेंगे चनों में और ये पोटली डालेंगे मसाले वाली और थोड़ा सा हिलाकर अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और हाई फ्लेम पर एक सीटी आने के बाद हम गैस बिल्कुल स्लो कर देंगे। तो हम इसे उसके बाद 20 से 25 मिनट तक पकाएंगे। अब हम मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए चार टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा और तीन हरी मिर्च का हम पेस्ट बना लेंगे। अब तड़का लगाने के लिए पैन में हम दो से तीन बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। आप कोई सा भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। इसमें एक चुटकी हींग डालेंगे, तीन चौथाई चम्मच जीरा, आधी छोटी चम्मच अजवाइन और दो तेज़पत्ता डालेंगे। अब हम इन्हें कुछ सेकंड्स के लिए स्लो फ्लेम पर भुनेंगे। अब हम इसमें अपने मसाले डालेंगे पिसे हुए। आप ध्यान रखें कि हमारा फ्लेम बिल्कुल स्लो होना चाहिए, वरना हमारे मसाले जल जाएंगे। एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक बड़ा चम्मच चना मसाला, एक छोटी चम्मच अमचूर पाउडर और हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप ध्यान रखें कि मसाले जले नहीं। अगर आपका ऑयल गर्म है तो पानी में घोलकर मसाले डालें। अब हम इसमें टमाटर, अदरक, हरी मिर्च का पेस्ट डाल रहे हैं और इसे अच्छे से भूनेंगे। अब हम इसे कुछ देर के लिए ढक देंगे और स्लो फ्लेम पर जब तक ऑयल अलग नहीं हो जाता हमें तब तक इसे पकाना है। आप बीच-बीच में इसे ढक्कन हटाकर चलाते रहें ताकि ये जल ना जाए और वापस ढक्कन ढककर हम इसे पकने देंगे जब तक कि ऑयल अलग नहीं हो जाता।
और अब आप देख सकते हैं इसका ऑयल अलग हो चुका है, तो it means हमारा मसाला तैयार है। ये हमारा चने के लिए मसाला बिल्कुल तैयार हो गया है। तो अब हम गैस बंद कर देंगे और अपने चने देखते हैं कि वो प्रॉपर गल गए हैं या नहीं। ये देखिए चने हमारे अच्छे से गल चुके हैं और ये जो पोटली है मसाले वाली वो इसको निकाल कर अलग रख देंगे। और इसमें से हम चने निकाल करके अभी हम मसाले में डालेंगे। अभी हम पानी नहीं डाल रहे हैं क्योंकि पहले हम चने मसाले में अच्छे से भूनेंगे। ये सारे चने हमने मसाले में डाल दिए हैं। अब हम इसे पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। ऐसा करने से कुछ चने मैश हो जाएंगे जो कि चना मसाला को बहुत अच्छा टेक्सचर और फ्लेवर देंगे। अब हम इसमें बचा हुआ पानी डाल रहे हैं चने का। वो पानी डालने के बाद हम इसमें एक उबाला आने तक वेट करेंगे और फिर हम इसे ढक देंगे और फिर पाँच से सात मिनट के लिए पकाएंगे। अब खोलकर हम इसमें आधे छोटे चम्मच गरम मसाला, दो हरी मिर्च कटी हुई और थोड़े से अदरक के जूलियंस हम डालेंगे। ये बहुत अच्छा फ्लेवर देंगे इसमें और बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल लुक भी देंगे। हम इसे वापस ढककर पकने देंगे ताकि सारे फ्लेवर्स इसमें अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएं। आप देख सकते हैं चना मसाला हमारा कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और लीजिए हमारा चना मसाला तैयार है बिल्कुल। आप इसे बाउल में डालकर गर्मा-गर्म सर्व करिए भटूरे के साथ या चावल के साथ, जैसा भी आप चाहें। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। और हाँ, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो अब मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.